नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Maske, business consultant, motivational speaker और सक्सेस कोच। आज आप लोगों से फिर मिलने आया हूं और आज हम एक कॉमन क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। और ये सवाल है, शायद ये आपके मन में भी सवाल होगा, और ये सवाल है कि सर morning में उठ के हमारा क्या रूटीन होना चाहिए कि जिसकी वजह से हमारा पूरा दिन जो है वो सेट हो जाए और हम मैक्सिमम काम करके ज़्यादा से ज़्यादा productivity करके अपने सपनों की तरफ जल्दी से पहुंचे। ऐसा क्या रूटीन होना चाहिए? यह सवाल बहुत कॉमन है, हर एक का ये सवाल होता है और morning routine सबसे इंपॉर्टेंट होता है। इसी के ऊपर निर्भर होता है कि आपका दिन कैसे रहेगा, आप कितने प्रोडक्टिव रहोगे, आप पूरे दिन में आपने जो डिसाइड किया है क्या वहां तक आप पहुंच पाओगे। ये सारा डिसाइड होता है आपके morning routine के ऊपर। आप मुझे नीचे comment section में कमेंट करके बताइएगा कि आपका अभी का रूटीन क्या है, कितने बजे उठते हैं, आप क्या करते हैं उठने के बाद, ये सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मैं आपसे दरख्वास्त आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि ये वीडियो आप आखिरी तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक सक्सेसफुल morning routine कैसा होना चाहिए, जिसकी वजह से आपका दिन जो है वो पूरा प्रोडक्टिव हो, आपने जो डिसाइड किया है वो टास्क सारे कंप्लीट हो और आप अपने सपनों की तरफ जल्दी से पहुंचे।
मैं
उसके लिए ये morning routine क्या होना चाहिए वो हम आज डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं कि ज़िंदगी में सक्सेसफुल कैसे होना है। आप मेरे चैनल पे जाके उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं how to get successful in life. चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना topic, what should be the morning routine. हमारा रोज सवेरे उठने के बाद का रूटीन क्या होना चाहिए। मैं इसको कहता हूं the power of an hour, मतलब 60 मिनट्स का पावर क्या हो सकता है अपने जिंदगी में, उसको मैं कहता हूं the power of an hour. मैं इसको 20 20 20 मिनट्स में डिवाइड करता हूं। रॉबिन शर्मा एक जबरदस्त मोटिवेशनल स्पीकर है, ऑथर है, उनके ही किसी एक बुक में मैंने पढ़ा था और उन्होंने इसके बारे में कहा है कि हम अपने सवेरे के जो morning के कुछ मिनट्स हैं, कुछ घंटे जो हैं, अगर वो हम सही तरीके से डिवाइड कर दें तो हम अपनी जो productivity है वो मैक्सिमम बढ़ा सकते हैं। तो इस फॉर्मूले को हम कहेंगे the power of an hour.
20 minutes, 20 minutes, 20 minutes. जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, मैक्सिमम सक्सेसफुल लोगों का ये जो है वो रूटीन यही होता है कि वो अपने morning के समय को कुछ मिनटों में ब्रेक करके अलग-अलग एक्टिविटीज़ करते हैं। सिंपल सी एक्टिविटीज़ है दोस्तों, अगर आप ये कल से फॉलो करना स्टार्ट करोगे तो आपके ज़िंदगी में एक वीक के अंदर पॉजिटिव चेंजेस आने स्टार्ट हो जाएंगे और आप खुद बता सकते हो कि आपके ज़िंदगी में ये फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले आप कैसे थे और ये फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद आप कैसे हुए हो। सो फर्स्ट, फर्स्ट 20 मिनट्स, ये फर्स्ट 20 मिनट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हम इस 20 मिनट्स में अपने ब्रेन की पावर बढ़ा सकते हैं, अपने मन की जो शक्ति है उसको हम बढ़ा सकते हैं और ये सब बढ़ाने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है वो है मेडिटेशन। दोस्तों, बहुत सारे सक्सेसफुल लोग जो सवेरे उठते हैं वो उठने के बाद मेडिटेशन करते हैं to make themselves calm and clear on their purpose. तो आप पहले 20 मिनट्स में मेडिटेशन कर सकते हैं। First 20 minutes meditation, second 20 minutes which is the most important part. जब आपका मेडिटेशन हो जाए तो सेकेंड 20 मिनट्स में आप एक्सरसाइज करना चाहिए आपको। क्यों? क्योंकि ये बॉडी को एक्सरसाइज अगर आप नहीं करेंगे तो आप हेल्दी नहीं रहोगे। So first 20 minutes meditation, second 20 minutes exercise. आप कुछ भी कर सकते हैं, आप वॉक कर सकते हैं, आप रनिंग कर सकते हैं, आप घर में भी जिमिंग कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगता है आप कीजिए, but every day for 20 minutes आपको एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। लास्ट 20 मिनट्स दोस्तों, ये लास्ट 20 मिनट्स बहुत ज़रूरी है। इस लास्ट 20 मिनट्स में आप कोई भी बुक जो है वो पढ़ सकते हो। बुक पढ़ने से आपका नॉलेज बढ़ता है, आपको नए आइडियाज आते हैं और आप, आपको पूरे दिन भर में क्या करना है वो स्किल जो है वो आप डेवलप कर सकते हो। सो ये फॉर्मूला है 20 20 20 मिनट्स का। इसको हम कहते हैं एन आवर ऑफ पावर और पावर ऑफ एन आवर। ये फॉर्मूला आप अपने ज़िंदगी में यूज़ करके बहुत सारा सक्सेस अचीव कर सकते हो। मुझे कमेंट में बता दीजिए कि आपको ये फॉर्मूला कैसा लगा, आप, आपका morning routine क्या है और ये फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद आप में क्या चेंजेस आए हैं। मैंने इससे पहले बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं। इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.